हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 31 अक्टूबर से लेकर 6 नवंबर तक की आपकी टारो रीडिंग्स हैं, टारो प्रिडिक्शंस हैं। और इस वीडियो में Leo, Virgo, Libra, Scorpio यानी कि सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक राशियों के साप्ताहिक राशिफल हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम हम इस रीडिंग को किस साइन के हिसाब से देखें, तो देखिए tarot reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, आपके नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of wands and rest and rejuvenate. और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स थोड़ा सा एक कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं, जहां किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड अपने गोल, अपने मकसद को लेकर बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की बात करता है, वहीं रेस्ट एंड रिजुविनेट का कार्ड आराम करने की बात करता है, रिलैक्स करने की बात करता है, अपनी एनर्जीज को कहीं चार्ज करने की बात करता है। और देखिए इन्हीं दोनों का कॉम्बिनेशन कहीं इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। यानी कि देखिए जो भी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में पाना चाहते हैं, आप उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, आप बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली अपफ्रंट होके हर चीज़ को फेस कर रहे हैं, लेकिन इन द प्रोसेस आपके माइंड में ये रह रहा है कि आपने ना फजूल में अपने आप को थकाना नहीं है, आपने ना फजूल में अपने आप को परेशान नहीं करना है। जैसे होता है ना कितनी बारी देखिए हम एक्शन ले रहे होते हैं, लेकिन साथ ही साथ हम बहुत स्ट्रेस टेंशन चीज़ों की ले रहे होते हैं। और कितनी बारी देखिए बहुत एक डिटैचमेंट के साथ हम एक्शन ले रहे होते हैं, यानी कि हम अपना कर्म कर रहे होते हैं लेकिन हम एंड रिजल्ट के साथ बहुत अटैच नहीं होते हैं, या इन द प्रोसेस हम खाम खा अपने आप को परेशान या फिर अपने आप को you know stress नहीं करना चाहते हैं। और आपकी ऐसी ही एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं जहाँ पे देखिए आप अपने गोल को परस्यू कर रहे हैं, जो भी रिक्वायर्ड है वो कर रहे हैं, हर चीज़ के लिए बहुत मोटिवेटेड रहते हुए दिख रहे हैं, लेकिन इन द प्रोसेस अगेन इस चीज़ का ख्याल रख रहे हैं कि आपने खाम खा का टेंशन नहीं लेना, आपने खाम खा का स्ट्रेस नहीं लेना, आपने खाम खा अपने आप को थकाना नहीं है। और जब ऐसी एनर्जीज में लियोज हम रहते हैं तो यकीन मानिए हमें हर हाल में सक्सेस मिलती है और हम double triple you know efficiently चीज़ों को कर भी पाते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं nine of cups and prosperity begins. तो देखिए एक कार्ड हैप्पीनेस की बात करता है, जॉय सेटिस्फेक्शन की बात करता है और दूसरा कार्ड कहीं स्टेबिलिटी सिक्योरिटी की बात करता है और कहीं देखिए नई बिगनिंग की भी बात करता है। तो हो सकता है जिस चीज़ को आप बहुत टाइम से चाह रहे थे, बहुत टाइम से you know आप डिज़ायर कर रहे थे, आप विश कर रहे थे, वो इस वीक हो रहा है और कहीं एक नई बिगनिंग हो रही है आपकी लाइफ की या फिर किसी भी लाइफ में personal लाइफ से रिलेटेड चीज़ की जो एक हैप्पीनेस लेकर आ रही है, जॉय लेकर आ रही है, प्रॉस्परस एनर्जीज हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई ड्रीम, कोई विश आपका इस वीक ट्रू हो रहा है या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि अब ये डिज़ायर, अब ये विश आपकी मैनिफेस्ट हो जाएगी रियल वर्ल्ड में, कहीं you know अब इस चीज़ को आप पा लेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि आप इसके ऊपर काम कर रहे हैं, इसी से रिलेटेड एक नई बिगनिंग कर रहे हैं। तो देखिए ओवरऑल कहीं पर्सनल फ्रंट के लिए ये वीक बहुत अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। अगेन एक प्रॉस्पेरिटी रह रही है, हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन, सेलिब्रेशन, कहीं ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग, हर चीज़ रहती हुई दिख रही है। एंड <clears throat> guidance से आप लोगों के लिए होपलेस एंड हेल्पलेस का कार्ड है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट बहुत अच्छा जा रहा है और प्रोफेशनल फ्रंट में भी कोई खास ऐसे मसला नहीं दिख रहा है। इनफैक्ट चीज़ें ठीक ठाक बढ़िया रहती हुई दिख रही हैं। फिर भी हो सकता है डीपर लेवल के लिए किसी चीज़ को लेकर एक उम्मीद आप खो रहे हैं, किसी चीज़ को लेकर आप किसी लेवल पे मायूस हो रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी लियोस कि देखिए जब हम उम्मीद खोते हैं तब एक्चुअली हम उस चीज़ को खोते हैं। जब तक एक उम्मीद हमारे मन में कायम रहती है तब तक उस चीज़ को पाने के you know chances भी कायम रहते हैं। तो जो भी एक्सटर्नली चीज़ें आपको दिख रही हो या फिर जो भी एक्सटर्नली हो रहा हो, आप अपने दिल से, आप अपने मन से उम्मीद मत खोइएगा। एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड ज़रूर रखिएगा और जब ऐसी एनर्जीज़ में आप रहेंगे तो देखिए ये होपलेस और हेल्पलेस वाली एनर्जीज़ खुद ब खुद ही गायब हो जाएंगी। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एरीज का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of red and maroon आप लोगों के लिए इस वीक लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सॉरी ट्यूसडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं nine of swords and fertility. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक किसी चीज़ की फ़िक्र, किसी चीज़ की चिंता आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कर रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि आप ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि जेन्युइनली इश्यूज प्रॉब्लम्स हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि इतने इश्यूज प्रॉब्लम्स हैं नहीं जितना कि आपका माइंड उसको क्रिएट कर रहा है, जितना कि एक negative you know frame of mind की वजह से आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन नीचे फर्टिलिटी का कार्ड कहता है पीछे हो सकता है किसी चीज़ पे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी। कुछ के लिए हो सकता है कि आपने बहुत ज़्यादा उसमें मनी या फिर अपनी एनर्जी, टाइम इन्वेस्ट किया और अब आपको लग रहा है कि पता नहीं आपको पॉजिटिव आउटकम उससे मिलेगा या नहीं मिलेगा, पता नहीं एक पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा, या फिर जो आप डिज़र्व करते हैं, जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, पता नहीं वो आपको अगेन मिलेगा या नहीं मिलेगा। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि पॉजिटिव आउटकम आपको मिल रहे हैं, अच्छी चीज़ें हो रही हैं, लेकिन फिर भी वो एक चीज़ जो आपके हिसाब से नहीं चल रही है, वो एक you know चीज़ जो आप चाह रहे हैं आपको नहीं मिल रही है, या ऐसा कुछ भी है उसके ऊपर आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। कहीं अगेन मैं कहूँगी ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रह रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ वर्गोस तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए मैंने हमेशा कहा है हमारा माइंड जो होता है ना वो नेगेटिव थॉट्स के लिए बहुत एक फर्टाइल ग्राउंड होता है। और जैसे ही एक नेगेटिव थॉट आता है ना, ये नेगेटिविटी मल्टीप्लाई होती है और फिर हम अपनी ही क्रिएट करी हुई नेगेटिविटी में गुम हो जाते हैं। हमें एहसास ही नहीं होता है कि ये हमने ही क्रिएट करी है। तो देखिए इस चीज़ का आप ख्याल रखें और फिर से मैं कहूँगी कि ज़रूर अपनी चेकिंग करें कि वाकई में कोई इशू है या फिर आपका माइंड उसको क्रिएट कर रहा है या फिर बहुत बड़ा बना रहा है। और देखिए अगर ऐसा है तो जाहिर सी बात है आपकी टेंशन स्ट्रेस कम हो जाएगा और अगर वाकई में कुछ इशू है भी तो आप प्रॉब्लम को छोड़ के उसके सोल्यूशन पे फोकस करें। देखिए ऐसा करेंगे तो आपको सोल्यूशन मिलेगा, उसका हल मिलेगा और इस चीज़ में से भी आप अपने आप को बाहर निकाल पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of wands and firm foundation. तो देखिए यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड एक एंथुजियाज्म की बात करता है, एक्साइटमेंट की बात करता है, बहुत ज़्यादा you know एक हाई एनर्जी लेवल्स की बात करता है। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि एक इमेच्योर एंथुजियाज्म, एक इमेच्योर एक्साइटमेंट की बात करता है। और अगर ऐसा आप पाएँ वर्गोस तो ज़रूर इस चीज़ को लेकर you know थोड़ा सा अपनी चेकिंग करें, करेक्ट करें।
और देखिए, क्योंकि अगर आपने इसको करेक्ट नहीं किया तो फिर एक रेस्टलेसनेस, एक एंग्जाइटी आप महसूस कर सकते हैं। देखिए, पर्सनल फ्रंट के लिए कुछ भी नेगेटिव नहीं होता हुआ दिख रहा है। बहुत अच्छे कार्ड्स हैं, पॉजिटिव चीज़ें होती हुई दिख रही हैं, अच्छी चीज़ें होती हुई दिख रही हैं। लेकिन एट टाइम्स क्या होता है ना, सब कुछ अच्छा होता है लेकिन हम अपनी इमेच्योरिटी की वजह से उसको ख़राब करते हैं। और मैंने हमेशा बोला है कि कार्ड्स गाइडेंस के लिए होते हैं, तो यहाँ पे देखिए आप कार्ड से गाइडेंस लें और अपने एनर्जी लेवल्स को ज़रूर बैलेंस करें। किसी अगर न्यूज़ का आप वेट कर रहे हैं, ईमेल, मैसेज, फ़ोन कॉल का वेट कर रहे हैं, वो आपको मिल सकता है, उसकी वजह से भी एक एक्साइटमेंट रह सकती है। और देखिए, बहुत एक इम्पेशेंट वाली भी एनर्जीज होंगी जहाँ पे आप चीज़ों को लेकर सब्र नहीं रख पा रहे हैं, इम्पल्सिव हो रहे हैं, जल्दबाजी कर रहे हैं। और अगर ऐसा भी आप पाएँ वर्गोस, तो इस चीज़ को भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, यानी कि एक बैलेंस अपनी एनर्जीज में लेकर आएँ। और देखिए, सबके लिए डिफरेंट एरियाज़ हो सकते हैं जिसको लेकर वो एंथुजियास्टिक हो रहे हैं, एक्साइटेड हो रहे हैं। अभी मैंने आपको बताया कुछ के लिए news, phone call, message, email हो सकती है जो एक एक्साइटमेंट लेकर आ रही है, और बाकियों के लिए कोई और फील्ड, कोई और एरिया हो सकता है। लेकिन यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स के नीचे फर्म फाउंडेशन का कार्ड कह रहा है कि किसी लाइफ के एरिया में पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड एक स्टेबिलिटी आ रही है, एक सिक्योरिटी आ रही है, एक फर्म फाउंडेशन या तो ले हो रही है जिसको लेकर आप बहुत एक्साइटेड हैं, या फिर आप एक फर्म फाउंडेशन ले करना चाह रहे हैं, एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी लाना चाह रहे हैं, उसी से रिलेटेड एक एक्साइटमेंट है। और देखिए, आप कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स भी जो भी आप चाहते हैं उसके लिए लेते हुए दिख रहे हैं, यानी कि एक एक्टिव एनर्जी सरफेस लेवल के लिए आपकी रहती हुई दिख रही हैं। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए न्यू वाइटैलिटी का कार्ड है। तो देखिए, नटशेल में अगर मैं इस कार्ड को समझाऊं तो ये कार्ड कहता है नया जोश, नई उमंग इस वीक आप चीज़ों को लेकर रखें। पुरानी जो चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, परेशान कर रही हैं, उनको let go करें, अपनी लाइफ से बाहर करें। वो कोई भी चीज़ हो सकती है, इनफैक्ट सबके लिए डिफ़र कर सकती है। और जो नई चीज़ें आपकी लाइफ में आ रही हैं उनको welcome करें, उन पे फोकस करें और बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट रखें। तो देखिए, ये एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में तो रहती हुई दिख रही हैं, लेकिन प्रोफेशनल फ्रंट में मिसिंग है। तो ख्याल रखें कि प्रोफेशनल फ्रंट में भी अगर आपको you know लग भी रहा है कि चीज़ें उस हिसाब से नहीं चल रही हैं, फिर भी आप कोशिश करके एक एंथुजियाज्म लाएं, एक एक्साइटमेंट लाएं, क्योंकि देखिए कुछ चीज़ें हम ठीक कर सकते हैं, कुछ चीज़ें हम बदल सकते हैं, कुछ चीज़ें हम नहीं बदल सकते हैं वर्गोस। तो जिनको नहीं बदल सकते हैं उनको छोड़ दें, जिनको बदल सकते हैं उनको you know पकड़ें, उनके ऊपर वर्क करें। और कैसे आप एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट ओवरऑल मेंटेन करें, कैसे आप मोटिवेटेड रहें, उसके ऊपर आप ज़्यादा फोकस करें।
एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सैटर्न का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं द एम्प्रेस एंड अवेयरनेस. और देखिए दोनों ही मेजर आरकाना के कार्ड्स हैं, दोनों ही कार्ड्स बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करते हैं और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में होता हुआ दिख रहा है। पीछे किसी भी चीज़ पे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी, इस वीक उसका एक पॉजिटिव रिजल्ट, पॉजिटिव आउटकम आपको मिलता हुआ दिख रहा है, अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आती हुई दिख रही हैं और आप अपने वर्क से रिलेटेड बहुत कंफर्टेबल फील करते हुए दिख रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि बहुत एक कंफर्टेबल आपका एनवायरनमेंट रह सकता है। और देखिए जो भी लोग आपके आसपास हैं उनके साथ बहुत अच्छा आपका एक बॉन्ड, बहुत अच्छा आपका एक कनेक्ट बन रहा है, या फिर कोई ख़ास इंसान हो सकता है जिनके साथ आपकी अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो रही है। और देखिए मनी, पैसा, फाइनेंसेस, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके का गेन, फ़ायदा भी इस वीक रह सकता है। और बहुत ही अलर्ट, बहुत ही कॉशियस, कॉन्शियस होके आप अपने गोल, अपने मकसद को परस्यू करते हुए दिख रहे हैं। बहुत एक फोकस्ड एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। कोई भी चीज़ आपको इस वीक अपने गोल, अपने मकसद से डिस्ट्रैक्ट नहीं कर पा रही है। तो देखिए एक कॉम्बिनेशन सा रहता हुआ दिख रहा है जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा एक्टिव अपने गोल, अपने मकसद के लिए रहते हुए दिख रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ बहुत एक कंफर्ट भी रहता हुआ दिख रहा है जहाँ you know एक एप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन आपको मिल रही है, वहीं you know आप उस एप्रिसिएशन से आ, मैं कहूँगी कि अपने गोल से डाइवर्ट नहीं हो रहे हैं, डीविएट नहीं हो रहे हैं। तो देखिए नटशेल में बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज हैं इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of wands and accelerated motion. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक हो सकता है बहुत तेज़ी से आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, बहुत स्पीड से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, किसी चीज़ से मूव ऑन करना चाह रहे हैं, या फिर इन जनरल ही मूवमेंट शिफ्ट पे आपका ज़्यादा फोकस रह रहा है। कुछ के लिए ये मूवमेंट फिजिकल लेवल पे हो सकती है जहाँ पे आप एक जगह से दूसरी जगह जाना चाह रहे हैं या फिर जा रहे हैं, ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल कर रहे हैं। कुछ के लिए कोई प्रोजेक्ट, कोई काम, कोई रिलेशनशिप, कोई इंसान, कोई भी चीज़ हो सकती है जिससे रिलेटेड एक मूवमेंट, एक शिफ्ट आप चाह रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप उस रिलेशनशिप को छोड़ रहे हैं, आप उस रिलेशनशिप को एंड कर रहे हैं, no, I am not saying this. मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि आप you know उनके साथ आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर ओवरऑल एक मूवमेंट पे, एक ग्रोथ पे, एक प्रोग्रेस पे आपका ज़्यादा फोकस रह रहा है और इसी से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रहते हुए दिख रहे हैं। यानी कि इतना आसान नहीं हो रहा है इस स्पीड को मेंटेन करना, लेकिन आप बहुत ज़्यादा करेजियसली, बहुत ज़्यादा बोल्डली हर चीज़ को डील कर रहे हैं, किसी भी चीज़ से घबरा नहीं रहे हैं, आप रुक नहीं रहे हैं। और अगेन मैं कहूँगी करेजियसली अपफ्रंट होके चीज़ों को डील कर रहे हैं और आपको सक्सेस भी साथ के साथ मिल रहा है। जो लिब्राज ऐसी एनर्जीज़ में नहीं है उनके लिए मैसेज है कि जो भी आप चाहते हैं डेफिनेटली आपको मिलेगा, लेकिन उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आप will power रखें, डिटर्मिनेशन रखें, जो भी छोटे मोटे इश्यूज आ रहे हैं उनसे घबराएं ना और उनको ना अलाउ करें कि वो आपको डीमोटिवेट कर पाएँ या फिर वो आपको डिस्ट्रैक्ट कर पाएँ। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए ऑब्जर्व का कार्ड है और देखिए यहाँ पर ये कार्ड कहता है कि आप बहुत ज़्यादा इम्पल्सिव किसी चीज़ को लेकर ना हो, आप बहुत ज़्यादा जल्दबाजी किसी चीज़ को लेकर ना करें या फिर आप इम्पेशेंट चीज़ों को लेकर ना हो। और देखिए पर्सनल फ्रंट में हमने देखा कि बहुत एक स्पीड आप मेंटेन करना चाह रहे हैं, तो देखिए गाइडेंस आपको कह रही है कि आप थोड़ा सा स्लो चलें। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप अपफ्रंट होकर चीज़ों को ना डील करें, यस आप बहुत करेजियसली हर चीज़ को डील करें, will power determination रखें, लेकिन अगेन मैं कहूँगी कि इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी ना करें, इम्पेशेंट किसी चीज़ को लेकर ना हो, अच्छे से चीज़ों को समझें, अच्छे से चीज़ों को ऑब्जर्व करें। इनफैक्ट आप you know different नज़रिए से भी चीज़ों को देखें, डिफरेंट तरीके से भी चीज़ों को परसीव करें आगे बढ़ने से पहले और you know एक मेजर एक्शन इनिशिएटिव लेने से पहले। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए जेमिनी साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं स्ट्रेंथ, And heartache and loss. तो देखिए, कोई चीज़ मन ही मन डीपर लेवल पे आपको बहुत परेशान कर रही है, आपको बहुत उदास कर रही है, और ये जनरल रीडिंग है, यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं इस परेशानी के, इस उदासी के। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी इंसान से आपको बहुत एक्सपेक्टेशंस थी, बहुत उम्मीदें थी और कहीं उनकी तरफ से वैसा रिस्पॉन्स नहीं मिला। कुछ के लिए हो सकता है कि जैसे आपने इस वीक को प्लान किया था चीज़ें वैसे नहीं जा रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है आपको ऐसा लग रहा है कि भाई जो आप डिज़र्व कर रहे हैं वो आपको नहीं मिल रहा है, कहीं चीज़ें आपके साथ फेयर नहीं हो रही हैं। कुछ के लिए देखिए, किसी सिचुएशन, किसी इंसान, किसी भी चीज़ की तरफ से एक चीटिंग, अगेन एक अनफेयर वाली एनर्जीज इस वीक रह सकती हैं, या फिर स्कॉर्पियोज डीपर लेवल पे आप महसूस कर रहे हैं। लेकिन जो भी आप मन ही मन महसूस कर रहे हैं सरफेस लेवल के लिए, स्ट्रेंथ का कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा एक you know power, potential, या फिर मैं कहूँगी कि स्ट्रांगली आप चीज़ों को डील कर रहे हैं, आप लोगों को जाहिर नहीं होने दे रहे हैं, आप लोगों को ये पता नहीं लगने दे रहे हैं कि मन ही मन आप किसी चीज़ को लेकर उदास हो रहे हैं। आप you know compassionately, patiently, lovingly चीज़ों को डील कर रहे हैं, एक सब्र रखते हुए दिख रहे हैं। अगेन देखिए, जो एक इनर पावर हम सबके अंदर है, जो एक इनर पोटेंशियल हम सबके अंदर है, उस पर फेथ रखते हुए दिख रहे हैं, उस पर विश्वास रखते हुए दिख रहे हैं और बहुत स्ट्रांगली हर चीज़ को डील करते हुए दिख रहे हैं। और जब भी, भी स्कॉर्पियोज हम ऐसी एनर्जीज में होते हैं, ट्रस्ट मी, कोई भी चीज़ हमें हमारा गोल अचीव करने से नहीं रोक पाती है, कोई भी चीज़ हमें सक्सेस दिलाने से नहीं रोक पाती है। और कुछ ऐसा ही आपके लिए भी रहता हुआ दिख रहा है, यानी कि चैलेंजेस हैं, इश्यूज हैं, लेकिन जिस तरीके की आपकी एनर्जीज हैं, ऐसी ही एनर्जीज में अगर आप रहे तो हर चीज़ को आप ओवरकम कर लेंगे और जो आपका गोल है, मकसद है, उसको भी आप अचीव कर लेंगे। जो स्कॉर्पियोज ऐसी एनर्जीज में नहीं हैं उनके लिए गाइडेंस है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of swords and transformation. तो देखिए, थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड भी कहीं एक पेन की बात करता है, एक तकलीफ की बात करता है। तो ओवरऑल ही स्कॉर्पियोज इस वीक, चाहे वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो चाहे पर्सनल फ्रंट हो, एक तकलीफ, एक परेशानी किसी लेवल पे आप महसूस कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए स्कॉर्पियोज, आपने इस चीज़ को सुन के बिल्कुल भी नहीं परेशान होना है, क्योंकि सबसे पहली चीज़ ये वीकली रीडिंग है। वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले, बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं। और दूसरी चीज़ देखिए, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज़ हैं। नया वीक नई एनर्जीज़ लेकर आएगा। और देखिए इस वीक कैसे आप चीज़ों को डील करें या फिर क्या आपका फ्रेम ऑफ माइंड होना चाहिए, क्या you know आपका स्टेट ऑफ माइंड होना चाहिए जिससे कि इन चीज़ों को आप अपने ऊपर हावी ना होने दें। प्रोफेशनल फ्रंट में हमने देखा कि जो भी आप महसूस कर रहे हैं डीपर लेवल के लिए, आप you know surface level के लिए बहुत स्ट्रांगली उनको डील कर रहे हैं, लेकिन पर्सनल फ्रंट में कहीं आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। पर्सनल फ्रंट में कहीं you know इस उदासी, इस परेशानी वाली एनर्जी से आप बहुत ज़्यादा अपने आप को बाहर नहीं निकाल पा रहे हैं। और यहाँ पे भी देखिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस होंगे इस परेशानी के, इस पेन, इस तकलीफ़ के। कुछ के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए हो सकता है कि किसी फैमिली मेम्बर से आर्ग्यूमेंट हो गई, कुछ के लिए हो सकता है आप कुछ चाह रहे थे इस वीक या फिर कोई आपकी एक्सपेक्टेशन थी वो नहीं हो पा रहा है। तो देखिए जो तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन थ्री ऑफ सोर्ड्स के नीचे ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड कहता है कि कोई चीज़ या तो एंड हो रही है या फिर आप एंड करना चाह रहे हैं, और कहीं इसी से ही रिलेटेड एक पेन, एक तकलीफ़ आप महसूस कर रहे हैं, कुछ चेंजेस आपके पर्सनल फ्रंट में आ रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी कि किसी चीज़ को लेकर कुछ चेंजेस आप लाना चाह रहे हैं या अगेन आ रहे हैं जिसको लेकर एक तकलीफ़, एक परेशानी आप महसूस कर रहे हैं। तो देखिए मैं आपको यही कहूँगी स्कॉर्पियोज, एंडिंग बिगनिंग हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा है। देखिए जब तक पुरानी चीज़ें एंड नहीं होती हैं तब तक एक ग्रोथ प्रोग्रेस हम नहीं अपनी लाइफ में ला पाते हैं। तो अगर इसलिए आप परेशान हो रहे हैं, उदास हो रहे हैं, तो जो चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं वो आपका नेगेटिव थॉट प्रोसेस हो सकता है, आपका कोई बिलीफ सिस्टम हो सकता है, आपका कोई बिहेवियर हो सकता है, कोई इंसान हो सकता है, रिलेशनशिप हो सकता है, कोई जगह हो सकती है। अगेन देखिए जो मेरे माइंड में आया मैंने कहा कोई भी चीज़ हो सकती है, उसको जितनी जल्दी आप let go करेंगे, जितनी जल्दी you know उसको आप एंड करके उसके लिए एक एक्सेप्टेंस लेकर आएंगे, उतनी ही जल्दी आप अपनी ज़िंदगी को आसान करेंगे। और जो भी नई चीज़ें आपकी लाइफ में आ रही हैं, जितनी जल्दी आप उनको welcome करेंगे, उतना ही जल्दी आप एक हैप्पीनेस, जॉय अपनी लाइफ में लेकर आएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल आप इस वीक ज़रूर रखें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए फ्लो का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा इस वीक आप किसी भी चीज़ के बारे में ना सोचें, चीज़ें जैसे आ रही हैं, जैसे हो रही हैं, वैसे ही आप उनको लेते जाएं, यानी कि एक गोइंग विद the flow वाली एनर्जी में रहें। आप किसी भी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट ना करें या फिर कोई चीज़ अगर आ रही है उसको आप मना ना करें। अगेन मैं कहूँगी कि एक you know flow वाली एनर्जीज़ में आप इस वीक रहें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।